हेलो बच्चों, welcome to GanitAnk। बच्चों, JEE Mains 2025 की एग्जाम आने वाली है, फॉर्म फिलिंग चल रही है, राइट। ये वैसे तो वीडियो मैंने बहुत लेट डाला है, लेकिन अभी भी बच्चे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं कि सर एग्जाम देना चाहिए क्या, फॉर्म फिल करना चाहिए क्या। तो चलिए आज डिस्कस करते हैं कि क्या फायदे और क्या नुकसान। बिफोर I start, आपको पता है ना कि last date of form filling 22 नवंबर, इस फ्राइडे को ही हम आ, भर सकते हैं। तो फ्राइडे ये हमारा लास्ट डे होगा 22 नवंबर, ध्यान रखिए। और सब बच्चों को फॉर्म फिल करना चाहिए, JEE Mains एग्जाम देनी चाहिए। सर क्यों, क्या फायदे हैं? चलिए पहला फायदा, वैसे तो हम बहुत सारे एग्जाम देते हैं और हर एग्जाम से हमें एक्सपीरियंस मिलता ही मिलता है, लेकिन JEE Mains एग्जाम देने से एक रियल टाइम एक्सपीरियंस मिलेगा। वो सेंटर विजिट करना, वो सेंटर पे जाने के बाद क्या फीलिंग होती है, कितना डर लगता है, कैसे एब्जॉर्व करते हैं, आजू बाजू में क्या कंप्यूटर के बाजू में इतने बड़े बड़े कुछ पार्टीशंस लगे होते हैं क्या, पानी मिलता है क्या, रफ शीट्स कितनी मिलती है, ये सारे क्वेश्चंस के आंसर आप वहां जाकर देख सकते हैं। एक रियल टाइम मैच प्रैक्टिस हो सकती है कि एग्जैक्टली क्या होने वाला है आपके साथ, वो भी आपकी सीईटी एग्जाम देने से पहले आपको ये पता चल जाएगा। तो ये बहुत बड़ी चीज होगी और सबसे बड़ा फायदा होगा ये अगर आप JEE Mains 2025 अटेम्प्ट करते हो, क्योंकि ये भी ऑनलाइन है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम है, कहीं सेंटर जाना है, वो सारे सारे एक्सपीरियंस आपको देगा। तो ये सबसे बड़ा फायदा और इसलिए मुझे लगता है कि आपको ये एग्जाम देनी ही चाहिए। इसके अलावा आपको डिफिकल्टी लेवल पता चलेगी, आपको पता चलेगा कि आपने जो पढ़ा है वो कितना डिफिकल्टी लेवल JEE Mains के मैच कर रहा है, क्योंकि आजकल सीईटी का पेपर भी मेंस की तरह हो रहा है। तो क्या कुछ क्वेश्चंस मुझे फैमिलियर लग रहे हैं, अगर नहीं लग रहे, पूरे के पूरे बहुत डिफरेंट लग रहे हैं, तो यार मुझे थोड़े बहुत तो पता होने चाहिए। देखो 25 अगर Maths की बात करूं, उसमें से 6 से 7 क्वेश्चन आपको ऐसे लगने चाहिए कि जो आपके बस में आप कर सकते हो। 6 से 7 क्वेश्चन ऐसे लगने ही चाहिए, क्योंकि आपकी तैयारी अब थोड़ी लेवल अप होनी चाहिए। सीईटी भी अब JEE Mains की तरह हो रहा है, राइट। तो इसीलिए डिफिकल्टी लेवल का भी पता चलेगा आपको, आपकी प्रिपरेशन का लेवल पता चलेगा। और थर्ड फायदा जो है वो आपको पता है कि सीट रिजर्वेशंस है। महाराष्ट्र के कॉलेज में आप JEE Mains के थ्रू भी एडमिशन लेते हो। फिफ्टीन परसेंट, फिफ्टीन परसेंट जो है वो कोटा होता है ऑल इंडिया सीट्स का, जो JEE Mains का स्कोर एलिजिबल होता है। यस बच्चों, अगर आपका JEE Mains का स्कोर अच्छा रहा तो आप सीओईपी में एडमिशन ले सकते हो। अगर आपका JEE Mains में अच्छा स्कोर रहा तो आप वीआईटी में एडमिशन ले सकते हो, आप पीआईसीटी में एडमिशन ले सकते हो, आप काफी कॉलेजेस में एडमिशन ले सकते हो। तो यही बहुत बहुत बड़ा फायदा है कि एक और तरीके से हम एंट्री कर सकते हैं महाराष्ट्र के टॉप कॉलेजेस में। तो ये तीन सबसे बड़े फायदे जिस कारण आपको JEE Mains देनी ही चाहिए। अब सर कुछ बच्चे सोचते हैं क्यों नहीं देना चाहिए सर, है ना, क्या क्या हमें लॉस है, नुकसान है। तो एक लॉस जो मुझे दिखता है कि आपको वो फीस पे करनी पड़ेगी, है ना, जो भी हजार रुपए डेढ़ हजार रुपए जितनी भी फीस है, है ना, वो आपको पे करके रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। बट I think चलेगा ना, हजार रुपए बहुत बड़ी बात नहीं होगी, फीस इतनी ज्यादा नहीं होगी। और दूसरा जो सबसे बड़ा नुकसान होता है कि सेंटर्स बहुत सारे बच्चों के गांव में नहीं होते, बच्चे गांव से होते हैं तो उन्हें जाना पड़ता है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे।
नागपुर जाना पड़ेगा या फिर आपको पुणे आना पड़ेगा या कहीं और जाना पड़ेगा, तो ट्रैवल करना पड़ता है, इसलिए भी हिचकिचाते हैं। तो सर हमारे दो दिन चले जाएंगे ना, हमारा प्रिपरेशन के दो दिन चले जाएंगे ना। मैं फिर भी कहता हूँ वर्थ रहेगा, वो आना जाना वो सारा एक्सपीरियंस लेना वर्थ रहेगा। तो इसलिए बार बार कह रहा हूँ बच्चा लोग, है ना, कि आपको ये एग्जाम देनी चाहिए। और कुछ बच्चे ये भी कहते हैं कि अगर मैंने स्कोर कम किया तो यार मैं तो डिप्रेशन में चला जाऊंगा, अगर मेरा पेपर अच्छा नहीं गया तो मुझे बहुत बुरा लगेगा सर, मेरा कॉन्फिडेंस लो हो जाएगा। यहां मैं आप बच्चों को एक आंसर देना चाहता हूं, क्या आपका JEE Mains प्राइमरी गोल था? क्या आपने दो साल JEE Mains JEE Mains JEE Mains ही करी है? हाँ, अगर आपने करी है तो आप तो JEE Mains देने ही वाले हो, लेकिन आपने नहीं करी है तो आप एक्सपीरियंस के लिए जा रहे हो। आपका प्राइमरी गोल MHT CET और बोर्ड्स यही सब चीजें थी, है ना, आप क्लियर हो। तो अगर यहाँ पे कम आए ज्यादा है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर बाई चांस ज्यादा आता है, अगर आप लकी हो जाते हो, मेरा एक स्टूडेंट था बहुत लकी, उसका स्कोर बहुत अच्छा आ गया और वीएनआईटी में एडमिशन मिल गया, राइट। तो ऐसा हो सकता है आपके साथ भी, miracle can happen any time, right. तो इसीलिए है ना, इस बारे में तो सोचना ही चाहिए। ये जो है ये बात तो बहुत ही फालतू हो जाती है कि यार सर कॉन्फिडेंस लो हो जाएगा, जिस एग्जाम के लिए मैं प्रिपरेशन ही नहीं कर रहा हूं उसके लिए क्या कॉन्फिडेंस लेस होगा, राइट। तो हमें JEE Mains की फॉर्म फिलिंग करनी ही चाहिए। मैं फिर बता दूं, 22 नवंबर इस फ्राइडे को लास्ट डेट है, ओके। और जब आप फॉर्म फिल करोगे तो आपको JEE Mains की वेबसाइट पे जाना है। आप गूगल पे सिर्फ JEE Mains फॉर्म फिलिंग भी डालोगे पहली एनटीए की वेबसाइट आ जाएगी। उसमें जब भी आप इंफॉर्मेशन फिल करते हो तो टेंथ की मार्कशीट हमारे सामने रखो, उस पर क्या नाम है पापा का, खुद का कैसा है, वही सब आपको यूज करना है। आधार कार्ड सामने रखिए, ठीक है। तो I am sure आप सब लोग अभी भी अगर नहीं फिल किया हो तो फिल करेंगे, कमेंट में बताएंगे यस सर मैं JEE Mains 2025 दे रहा हूं। ऑल द बेस्ट, मेरी विशेष हमेशा आपके साथ है। Thank you.